इस video मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने instagram account में आयों messages को किस तरह से unread कर सकते हो इस कलीए सबसे पहले आपको अपने instagram को open करना है instagram को open करने के बाद आप को message पर click करना है फिर guys मैं आपको बता दू कि अगर आपका जो instagram account है वो personal account है तो आप उसे professional में convert कर लीजे क्योंकि guys यह जो option इसे professional account में अबेले वाल है so personal account को professional account में बजलने के लिए सबसे पहले आपको इन three lines पे click करना है three lines पे click करने के बाद अब आपको यहाँ पे settings and privacy वाल अप्शन पे click करना है settings and privacy पे click करने के बाद अब आपको यहाँ पे पूरा scroll down करना है फिर guys यहाँ पे आपको account type and tools वाला option मिलेगा simply इस पे click करना है account type and tools पे click करने के बाद अब आपको यहाँ पे सबसे उपर switch to professional account वाला option मिल जाएगा simply इस पे click करना है switch to professional account पे click करने के बाद अब आपको नीचे continue पर क्लिक करना है चार बार फिर guys आप यहाँ पर कुछ भी option select कर लीजिए फिर आपको dump पर क्लिक करना है फिर जो है आप यहाँ पर creator है business जो चाहिए वो select कर सकते हो फिर next पर क्लिक करना है फिर guys इतना करने के बाद आपको जो profile है वो जो है personal से professional account बन जाएगा so guys जैसे कि आप देख सकते हो कि मेरा जो account है professional account बन चुका है आप guys आपको simply अपने messages पर आना है और guys इस तरह से जो है आपको swipe right करना है या guys long press करके जो है आपको यहाँ पर option मिल जाएगा so guys जैसे आप यहाँ पर long press करोगे और long press करने के बाद अब आपको यहाँ पर mark as a unread वाला option मिल जाएगा simply इस पर click कर देना है और guys इस पर click करते ही आपको जो message वो unread हो जाएगा इस तरह से आप Instagram के message को unread कर सकते हो वीडियो पसंदा है तो वीडियो को like करके जाना और अगर आप हमारे channel पर ने हो तो हमारे channel को भी subscribe कर देना